So hi guys and welcome back to the channel. दोस्तों आज के इस वीडियो को हम कंटिन्यू कर रहे हैं पिछले वीडियो से, और पिछले वीडियो के अंदर मैंने आपको Tour करवाया था श्री वीर हनुमान जी सामोद का, जिस वीडियो के अंदर मैंने आपको श्री वीर हनुमान जी की पूरी हिस्ट्री आपको बताई थी, भगवान के दर्शन आपको करवाए थे। तो दोस्तों आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको लेकर चल रहा हूँ श्री पंचमुखी हनुमान मंदिर, जो मंदिर सामोद पर्वत पर ही बना हुआ है। लेकिन अधिकतर लोग क्या करते हैं, श्री वीर हनुमान जी के आते हैं, यहीं पे दर्शन करके चले जाते हैं। अधिकतर लोगों को श्री पंचमुखी हनुमान मंदिर का पता नहीं है और आ, मतलब बहुत कम लोग इधर जाते हैं, ठीक है। तो आज हम आपको उस जगह के ऊपर लेके चलने वाले हैं। और जो पंचमुखी हनुमान मंदिर है वो एक प्राचीन स्थान है, कुछ साधु संतों ने वहाँ पे तपस्या की थी, ठीक है। तो ये जो आप मंदिर आप देख पा रहे हैं ये है श्री वीर हनुमान जी का मंदिर। और वीर हनुमान जी के मंदिर के सामने ही जो पर्वत है उस पर्वत से समथिंग डेढ़ या दो किलोमीटर का रास्ता है पंचमुखी हनुमान मंदिर के लिए, ठीक है। तो आज हमारे साथ जाने वाले हैं देवेंद्र और केशव, मेरे साथ जाने वाले हैं पंचमुखी हनुमान जी के। और जो श्री पंचमुखी हनुमान मंदिर के लिए जाने का जो रास्ता है वो बेहद ही प्राकृतिक सौंदर्य से भरपूर है। तो ये वीडियो बहुत ही इंटरेस्टिंग होने वाला है। तो आज के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर आपको वीडियो पसंद आता है तो वीडियो को जरूर लाइक करें, नए हैं चैनल के ऊपर तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों ये रास्ता है जो पंचमुखी हनुमान मंदिर की तरफ जाता है। एक गेट यहाँ पे बना हुआ है और कुछ सीढ़ियाँ चढ़ के हम ऊपर पहाड़ के ऊपर पहुँचते हैं और उसके बाद हमें डेढ़ या दो किलोमीटर पंचमुखी हनुमान मंदिर की तरफ चलना पड़ता है पहाड़ के रास्ते से होते हुए। दोस्तों अभी हम थोड़ी सी सीढ़ियाँ चढ़ के ऊपर पहाड़ के ऊपर समतल जगह के ऊपर पहुंच चुके हैं और यहीं से श्री पंचमुखी हनुमान मंदिर जाने का रास्ता है। देखिए ये रास्ता जाता है पंचमुखी हनुमान मंदिर की तरफ। और ये देखिए यहाँ पे बोर्ड भी लगा हुआ है श्री पंचमुखी हनुमान मंदिर का, लेकिन ये गिर गया है, ठीक है। ये देखिए इसके ऊपर लिखा हुआ है श्री पंचमुखी हनुमान मंदिर जाने का रास्ता और यहाँ पे भी लिखा हुआ है श्री पंचमुखी हनुमान मंदिर जाने का रास्ता, ठीक है। तो इस रास्ते से होते हुए हम पंचमुखी हनुमान मंदिर की तरफ जाते हैं। तो चलिए हम आगे बढ़ते हैं। यहाँ से जो श्री वीर हनुमान जी का मंदिर दिखता है वो कुछ इस प्रकार से दिखता है। देखिए सामने पहाड़ के ऊपर ये श्री वीर हनुमान जी का मंदिर बना हुआ है और पहाड़ों के जो खूबसूरत नज़ारे हैं वो आप देख सकते हैं। पूरी पहाड़ों के ऊपर हरियाली हो रही है। और इधर भी देखिए यहाँ पे कुछ ये बना हुआ है, मंदिर है या कुछ और ही है। और ये रास्ता जाता है पंचमुखी हनुमान मंदिर की तरफ, ठीक है। अभी मैं आपको एक रास्ता और दिखाता हूँ जो कि सामोद की तरफ से यहाँ पे आता है। तो दोस्तों ये जो आप रास्ता आप देख पा रहे हैं ये सामोद पैलेस से आता है और वीर हनुमान जी के लिए आता है ये रास्ता। इसे पुराना रास्ता भी बोला जाता है, ठीक है। और यहाँ के देखिए कितने खूबसूरत नज़ारे हैं। और ये सीढ़ियाँ हैं जो पहाड़ तक आती है यहाँ पे। तो अब हम हमारी यात्रा स्टार्ट करते हैं श्री पंचमुखी हनुमान मंदिर के लिए। यहाँ से जब हम इस रास्ते से जा रहे हैं तो यहाँ पे हमें ये कुछ पत्थरों से बने हुए मकान भी मिले हैं। तो जो भी यहाँ पर आते हैं वो अपनी मनोकामना से यहाँ पे घर बना के जाते हैं और भगवान ज़रूर उनकी मनोकामना को पूर्ण करते हैं। ये देखिए दो मंजिला का मकान है, इस प्रकार से ये घर बने हुए हैं यहाँ पे। दोस्तों जब भी पहाड़ के ऊपर तेज बारिश होती है तो जो पहाड़ों का पानी होता है वो देखिए इधर से आता है और इधर से होते हुए नीचे निकल जाता है और नीचे फिर झरना जाता है, ठीक है। दोस्तों अभी हम थोड़ा सा आगे पहुंच चुके हैं और यहाँ पे हम रुके थे बेसिकली कुछ फ़ोटो वगैरह खींचने के लिए। और यहाँ का जो प्राकृतिक सौंदर्य है वो बहुत ही देखने लायक है। देखिए ऊंचे ऊंचे पहाड़ हैं और बिल्कुल पहाड़ों के ऊपर हरियाली है। और स्पेशली इस टाइम में जब बारिश का मौसम है तो पूरे पहाड़ों के ऊपर हरियाली है। और देखिए उधर भी कुछ लोग फ़ोटो वगैरह खिंचवा रहे हैं, ठीक है। तो नज़ारा आप देख सकते हैं। अभी मैं आपको बैक कैमरे से भी दिखाता हूँ। अभी जो हम जाने वाले हैं वो देखिए इस पहाड़ को पार करके हम जाएंगे श्री पंचमुखी हनुमान मंदिर की तरफ। ये रास्ता जा रहा है, ठीक है। चलिए फिर आगे चलते हैं।
इस रास्ते से आगे हम चल ही रहे थे तो यहाँ पे हमें देखिए कितनी खूबसूरत लोकेशन देखने को मिली है। वैसे तो ये पूरा रास्ता ही बेहद खूबसूरत है, लेकिन यहाँ पे देखो ये जो पत्थर है बिल्कुल मतलब गोल गोल टाइप पत्थर लगता है जैसे कोई डिज़ाइन करके यहाँ पे रखे हुए हैं। और मैं अभी इस रास्ते से आ रहा था, मेरे दिमाग में एक बात ये आई कि ये जो जगह है बिल्कुल मेडिटेशन के लिए परफेक्ट जगह है, एकांत जगह है, बिल्कुल हरियाली है पहाड़ों के ऊपर और कितने खूबसूरत नज़ारे हैं। यहाँ पर आप इन प्राकृतिक सौंदर्य का आनंद ले सकते हैं। और ये रास्ता मंदिर की तरफ आगे जा रहा है, लेकिन यहाँ से मैं आपको देखिए इधर का नज़ारा दिखाना चाहता हूँ एक बार। और अब देखो क्या नज़ारे हैं इस पहाड़ के ऊपर से दिखते हैं। देखिए रास्ते में आगे चलते चलते हमें देखिए ये रास्ता है जो कुछ इस प्रकार से हो गया है। अभी हमें श्री Panchmukhi Hanumanji यहाँ से दिखाई दे चुका है और ये आप सामने देख सकते हैं यहाँ पे श्री पंचमुखी हनुमान मंदिर बना हुआ है।
का मंदिर।
तो अभी थोड़ा सा रास्ता और हमें तय करना है। यहाँ पे देखिए एक लेक भी बनी हुई है, देखो।
राम राम जी। मंदिर में पहुंचने से पहले यहाँ पे रास्ते में एक पानी की लेक भी बनी हुई है और थोड़ा बहुत पानी यहाँ पे भरा हुआ है फिलहाल, आप देख सकते हैं। दोस्तों अभी हम श्री पंचमुखी हनुमान मंदिर पहुंच चुके हैं और जो मंदिर है वो देखिए, ये सामने मंदिर है श्री पंचमुखी हनुमान जी का। ये देखो ये मंदिर है। अभी हम मंदिर के अंदर चलेंगे, भगवान के दर्शन भी आपको करवाएंगे। यहाँ पे देखिए ये एक बड़ा सा बरगद का पेड़ है, ये पीपल के वृक्ष हैं इधर भी, और देखिए इधर भी एक मंदिर बना हुआ है, ये शिव मंदिर है, अभी मैंने पूछा था, ठीक है। तो इधर ये शिव मंदिर है और यहाँ पे देखिए ये एक पानी की टंकी भी बन रही है अभी फ़िलहाल। तो अभी हम मंदिर के अंदर चल रहे हैं और अभी मंदिर में चल के मैं आपको श्री पंचमुखी हनुमान जी के दर्शन करवाता हूँ। और देखिए मंदिर बेहद प्राचीन है, देख सकते हैं बाहर से नज़ारा मंदिर का। ये एक पानी की टंकी बनी हुई है यहाँ पे। और अभी हम मंदिर के अंदर पहुँच चुके हैं। जय श्री राम। और ये है श्री पंचमुखी हनुमान जी का मंदिर। जय जय श्री राम। तो आप दर्शन कर सकते हैं पंचमुखी हनुमान जी के।
दोस्तों अभी हमने श्री पंचमुखी हनुमान जी के दर्शन कर लिए हैं और यहाँ पे हमें ये महाराज जी मिले हैं, तो इनसे बात करते हैं और मंदिर की जो भी हिस्ट्री है वो इनसे जानने की कोशिश करते हैं। जय श्री राम महाराज जी।
जय श्री राम, जय श्री राम।
तो क्या नाम आपका?
हरफूल सैनी नाम है मेरा।
हरफूल सैनी। और महाराज जी आपका क्या नाम है?
हमारा नाम कमलेश दास जी।
अच्छा, तो जैसे हमारे को इस मंदिर की क्या हिस्ट्री है वो आप हमारे को बताओ।
ये मंदिर लगभग तीन सौ साल पुराना है, ये बताया गया है।
अच्छा।
और यहाँ संतों ने तपस्या की है, विष्णुदास जी महाराज थे, तो कहते हैं कि ये पंचमुखी जो भगवान थे ये स्वयं ही प्रकट हुए हैं।
हम्म
और ये नाथ समुदाय का मठ है।
हम्म
यहाँ अभी भी अदृश्य रूप में बहुत से संत रहते हैं जो कभी कभी किसी
पहाड़ पहाड़ पे पहाड़ के ऊपर है ना?
हाँ तो कभी कभी किसी पे विशेष कृपा हो जाती है तो दर्शन लाभ भी होते हैं उनके।
हम्म।
और जहाँ तक है, कभी यहाँ कोई आदमी ऐसा नहीं है कि खाली गया हो, बाबा के द्वार पे आया हो और पूरी आस्था से आया हो और यहाँ से खाली गया हो।
आप यहाँ पे कितने दिनों से यहाँ पे रहते हैं?
मैं यहाँ लगभग तेरह साल से आता जाता रहा हूँ और शनिवार, रविवार और ये भी टंकी वंकी का निर्माण हो रहा था, तो इसके लिए कुछ काम वाम के लिए यहाँ रुक जाया करता हूँ मैं।
तो जैसे यहाँ पे वीर हनुमान जी के मुकाबले यहाँ पे तो भक्त कम ही आते हैं ना?
हाँ, वीर हनुमान जी के मुकाबले यहाँ भक्तजन कम आते हैं, उसका भी एक कारण है कि यहाँ कभी काफ़ी असुविधाएँ हैं। एक तो इनका मार्ग है यहाँ का, सो वो पक्का नहीं है।
हम्म हम्म
दूसरा क्या था कि यहाँ ये जल की व्यवस्था तकरीबन दो ढाई तीन महीने पहले ही हुई है शुरू, वरना जल नहीं था यहाँ, जल की बड़ी भारी समस्या थी यहाँ
हम्म हम्म
छः महीना एक बूंद नहीं है।
पे। यहाँ बूंद नहीं होती थी, जानवर पशु वगैरह मर जाते थे पानी के बिना। क्यों वैसे तो पर्वत में खाने के तो है, लेकिन जानवरों के लिए पानी की बड़ी समस्या थी।
हम्म हम्म
तो ये भक्तजनों ने भगवान की कृपा से यहाँ कुछ पानी का भी हुआ है, कुछ टंकी का निर्माण और हो रहा है।
हम्म हम्म। और जैसे मंदिर में पूजा वगैरह,
पूजा वगैरह महंत जी करते हैं।
पूजा वगैरह सुबह शाम होती है, सुबह पाँच बजे।
तो जैसे आप यहाँ पे कितने कितने कब कब से पूजा पाठ यहाँ से कर रहे हो?
हम यहाँ <clears throat> चौदह साल से पूजा पाठ कर रहे हैं।
आप वैसे हो कहाँ के?
मैं अयोध्या का रहने वाला हूँ।
कहाँ के?
अयोध्या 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 के, हाँ जी।
अयोध्या के हो? अच्छा। और यहाँ पे जैसे रहने वगैरह की ये व्यवस्था है ना यहाँ पे,
रहने वगैरह की आपके सामने है व्यवस्था, एक कमरा है।
ये इधर दिखाओ आप कैमरे में। अच्छा, और आप क्या बोलना चाहेंगे?
हम तो यही बोलना चाहिए, यहाँ आओ, किसी को कोई संकट हो आप आत्मीयता से आओ, बिल्कुल आस्था से आओ। यहाँ ऐसा कुछ नहीं, यहाँ मतलब जो आता है तो आप ये समझो कि यहाँ से कोई खाली हाथ जाता नहीं है। और यही करेंगे ईश्वर से कि सभी स्वस्थ रहें, सभी निरोगी रहें और सभी का देश का विकास हो।
ठीक है, धन्यवाद महाराज जी आपका, धन्यवाद आपका।
दोस्तों अभी हमारे को महाराज जी से एक अलग जानकारी जानने को मिली है। यहाँ पे इधर पहाड़ के ऊपर एक तीन सौ वर्ष पुरानी गुफा बताई जाती है, तो उस गुफा के बारे में भी थोड़ी सी जानकारी महाराज जी से लेते हैं।
यहाँ से दस पॉइंट गुफा है जो भागलपुरी न भागलपुरी दो महात्मा आए थे, गुरु शिष्य थे, और वहाँ तीन सौ तीन सौ वर्ष पुरानी गुफा है और धूना है।
अच्छा।
और दोनों महाराज ने यहाँ पर का, काफ़ी तपस्या की काफ़ी तपस्या किया और तपस्या करके यहीं पर उन्होंने अपना शरीर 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 को छोड़ दिया गया है।
अच्छा, अभी वो वहाँ पे पानी का कुंड भी बताया,
और दोनों को सम, समा दोनों को समाधि वहीं पर है। एक पानी कुंड है लेकिन वो फूटा हुआ है और उसको अगर सुधार दिया जाए तो वहाँ पर धूना की सेवा हो जाए, पानी और रास्ता की कोई कोई वहाँ पर सुविधा नहीं है। और पंद्रह साल से महात्मा जी वहाँ पर हैं जो कि वहाँ पर <clears throat> अपना योग ध्यान पूजा पाठ करते हैं।
अभी रहते हैं क्या वहाँ महाराज जी अभी इस टाइम में?
हाँ, अभी अभी रहते हैं पंद्रह साल से पूजा पाठ वो गुफा कर रहे हैं।
और जैसे वो अभी आपने कुंड बताया उसके अंदर पानी है अभी वहाँ पे?
उसके अंदर पानी तो है, थोड़ा है, छः महीने तो पानी रहता नहीं है। और जो कुंड है वो फूटा हुआ है, तो दो तीन महीने उसमें पानी रुकेगा, उसके बाद पानी ख़त्म हो जाएगा। फिर बोतलों से भर करके हम लोग कैसे भी इधर से पब्लिक से मंगा पब्लिक से बोलते हैं, कुछ पब्लिक पब्लिक लोग बोतल लाती है, कुछ हम लोग जाते हैं, लेकिन पानी की बहुत दिक्कत है, जैसे गौ आदमी आने जाने वाले के लिए असुविधा बहुत तगड़ी है, जल की सेवा नहीं हो पा रही है अभी तक।
तो यहाँ पे एक तो थोड़ी पानी की प्रॉब्लम है, तो यहाँ पे पानी की व्यवस्था थोड़ी अच्छे से हो जाए तो और भी थोड़ा सही हो जाए। तो अभी हम फ़िलहाल अभी उस गुफा की तरफ चलते हैं और जो भी नज़ारे वहाँ के हैं वो मैं आपको गुफा के अंदर चल के दिखाता हूँ। तो चलिए फिर चलते हैं आगे। मंदिर में दर्शन करके अब हम गुफा की तरफ निकल रहे हैं। उससे पहले देखिए यहाँ पे एक शिव मंदिर भी है। ये देखिए, ये जो आप देख पा रहे हैं ये एक शिव मंदिर यहाँ पे बना हुआ है। तो ये शिवालय भी मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए शिवालय है यहाँ पे। तो अब हम गुफा की तरफ निकल रहे हैं और जो गुफा अभी महाराज जी ने हमको बताई थी वो देखिए ये सामने है और कुछ लोग जा भी रहे हैं उस गुफा को देखने के लिए। वो देखिए, ये देखिए यहाँ पे एक कुंड भी यहाँ पे बना हुआ है, पानी तो है इसके अंदर।
गुफा की तरफ जब हम चलते हैं तो देखिए यहाँ पे एक और यहाँ पे एक कुंड बना हुआ है पानी का। इसको देखिए मैं आपको वाइड एंगल में दिखा, ये देखिए एक पानी का कुंड है और पानी भी है इसके अंदर, बट ये जो आप देख पा रहे हैं ये देखिए इसे काई बोला जाता है। तो चलते हैं आगे। अब गुफा की तरफ जाने के लिए ये रास्ता है इस प्रकार से। अभी हम गुफा के पास पहुंचने वाले हैं, लेकिन मुझे यहाँ पे आके जो फील हुआ ना वो मैं आपसे बयां करना चाहता हूँ। आप खुद आप देख सकते हैं, इन प्राकृतिक सौंदर्य का आनंद ले सकते हैं। देखिए ये देखो इधर भी सामने ऊंचे ऊंचे पहाड़ दिख रहे हैं और ये नज़ारा आप देखो कितना खूबसूरत है। मुझे बेहद काफ़ी अच्छा लगा इधर आके। अभी हम गुफा के बिल्कुल नज़दीक पहुंच चुके हैं, तो आगे चलते हैं अभी। और ये देखिए एक महाराज जी भी है यहाँ पे। तो अभी हम आगे चलते हैं। ये देखो अभी मैं आपको इसका वाइड एंगल करके नज़ारा दिखाता हूँ।
तो ये वो गुफा है। जय श्री राम महाराज जी। अभी हमने महाराज जी से अंदर आने की परमिशन ले ली है और अभी हम इस गुफा के अंदर प्रवेश कर चुके हैं। जय श्री राम महाराज जी।
जय श्री राम, जय श्री
तो ये वो गुफा है, ये माता जी का मंदिर है ना,
तपस्या। हाँ
यहाँ पे माता जी का मंदिर है, अखंड ज्योत है।
हाँ।
तो इस गुफा के बारे में आप थोड़ा सा बता सकते हैं कुछ हमारे को?
तपस तपस्या की हुई यहाँ पे साधु संतों के।
साधु संतों ने तपस्या की थी यहाँ पे, है ना?
हाँ, बहादुरपुरी जी महाराज, प्रेमपुरी जी महाराज,
आप यहाँ पे कितने दिनों से रह रहे हो?
तीस साल हो गए।
तीस साल हो गए यहाँ।
हम्म। जय श्री राम, जय श्री
और शेष भगवान इसे बताया जाता है,
राम। छत्तर छाया है इसी के
इनकी छत्र छाया है ये। और ये यहाँ पे माता जी का मंदिर है। जी हो।
ये मिलते हैं।
यहाँ पे इस गुफा के पास में ये सोलर प्लेट लगी हुई है और पानी के लिए देखिए महाराज जी इस प्रकार से पानी भर के यहाँ पे रखते हैं। पानी की प्रॉपर व्यवस्था वैसे यहाँ पे है नहीं।
हाँ, बाई चांस कम ही रहते हैं इस साइड।
और देखिए एक कुंड भी यहाँ पे बना हुआ है, ये देखो एक पानी का कुंड है यहाँ पे। ये जो आप देख पा रहे हैं ये यहाँ पे संतों की समाधि बनी हुई है और पता नहीं है मतलब कितने सालों पुरानी ये समाधि है यहाँ पे, लेकिन ये संतों की समाधि है इस गुफा के सामने। यहाँ पे पहले साधु संत तपस्या किया करते थे। इस गुफा के पास में ये एक कमरा भी बना हुआ है यहाँ पे। ये एक पानी की टंकी है।
और यहाँ का जो खूबसूरत नज़ारा है वो तो आप देख ही सकते हैं। और इस नज़ारे का फील तब आप कर सकते हैं जब आप यहाँ पे खुद यहाँ पे आएँ, तभी आप इस चीज़ का अनुभव कर सकते हैं। ऊंचे ऊंचे पहाड़, हरे भरे पहाड़ और ये ठंडी ठंडी हवा। ये देखो सामने अरावली पर्वतमालाएं हैं। तो दोस्तों आज के इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। इस वीडियो के अंदर मैंने आपको श्री पंचमुखी हनुमान जी के दर्शन करवाए हैं और यहाँ का जो भी प्राकृतिक सौंदर्य था उस सौंदर्य को इस वीडियो के ज़रिए मैंने आपको दिखाने की कोशिश की है। और देखिए दोस्तों, यहाँ के जो महाराज जी हैं उनसे मैंने बात की है, तो सबसे पहले यहाँ पे एक तो पानी की व्यवस्था होनी चाहिए, अच्छे से पानी की व्यवस्था होनी चाहिए और जो रास्ता है वो भी थोड़ा अच्छा प्रॉपर रास्ता होना चाहिए यहाँ पे आने के लिए, जिससे कि यहाँ पे अधिक श्रद्धालु आ सके हैं और भगवान के दर्शन कर सकें और इस जगह का लोगों को मालूम हो। तो इस वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं। वीडियो आपको कैसा लगा ज़रूर आप हमें कमेंट करके अपना फीडबैक दे सकते हैं। अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और शेयर भी करें और चैनल के ऊपर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।